नमस्कार मित्रों, apex classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। वीडियो के इस भाग में हम लोग बात करने वाले हैं उत्सर्जी संरचनाओं के बारे में ही। उत्सर्जी संरचनाओं का हम पहले भी इसमें विवरण पढ़ चुके हैं। दो वीडियो इससे पहले मैंने अपलोड किए हैं हमारी प्लेलिस्ट के अंदर, जिसमें हमारे पास में क्या क्या चीज़ था कि हम लोगों ने प्रोटोजोआ, पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा और प्लेटी हेलमिन्थीज के ऊपर एक वीडियो बनाया था, जिसमें हमने उनके एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर के बारे में बताया था, है ना। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं आर्थ्रोपोडा के ही आगे का फाइलम के बारे में। आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा क्या रहेगा? आर्थ्रोपोडा के अंदर अपने पास में मेन जो चीज थी वो अपने पास में था classes of Arthropoda. Last video के भाग में मैंने आप लोगों को आर्थ्रोपोडा का क्लास यानी वर्ग इंसेक्टा के बारे में स्टार्ट करवाया था, कीट वर्ग के बारे में, और कीट वर्ग के बारे में ही आपको ये बताया था कि इसमें कितने प्रकार की संरचनाएं रहती है। तो पिछले वीडियो को एक बार रिकॉल करते हुए एक बार बढ़ते हैं अपन लोग आगे। देखिए, अपन लोग ने बात कर रहे थे इसके बारे में, वो था आर्थ्रोपोडा। क्या था आपके पास में? आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा के अंदर अपन लोगों ने बात किया था क्लास इंसेक्टा का। किसके बारे में बात किया था? क्लास इंसेक्टा के बारे में डिस्कस किया था। इंसेक्टा जो क्लास है अपने पास में, यहां पे इंसेक्टा जो क्लास आ रहा है, इसके अंदर उत्सर्जी संरचनाएं जो थी, उत्सर्जी संरचनाएं तीन थी। कौन कौन सी थी? एक थी मेल्पिगी नलिका। क्या थी बेटा? मेल्पिगी नलिका। दूसरी थी आपके पास में यूरेट कोशिका। कौन सी थी बेटा? यूरेट कोशिका। और तीसरी आपके पास में थी नेफ्राइटिस सेल, नेफ्राइटिस कोशिका या पेरिकार्डियल कोशिका। ये तीन प्रकार की कोशिकाएं थी, मेल्पिगी नलिका, यूरेट कोशिका और नेफ्राइटिस सेल। ये तीन तरह की सेल्स थी, है ना, जिसमें हम लोगों ने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर लिया था मेल्पिगी नलिकाएं किस तरीके से उत्सर्जन का कार्य करती है। तो वीडियो के इस भाग में हम लोग बात करने वाले हैं यूरेट कोशिका किस तरीके से कार्य करती है और नेफ्राइटिस कोशिका किस तरीके से कार्य करती है, किस चीज के लिए, उत्सर्जी पदार्थ को रिमूव करने के लिए किस प्रकार से कार्य करती है। देखिएगा, यहां पे हमारे पास में जो आ रहा है वो दो नंबर पे बात कर रहे हैं हम लोग किसके बारे में, यूरेट कोशिका। यूरेट कोशिका का बहुत जबरदस्त रोल है भैया, ठीक है। आर्थ्रोपोडा यानी स्पेशली कॉकरोच की बात कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे।
यूरेट सेल क्या करती है? यूरेट सेल जो इंसेक्ट्स है यानी कीट है, उनकी देह गुहा में बहने वाला जो द्रव है यानी कि जो हीमोलिम्फ है, उसमें से यूरिक अम्ल को क्या करती है, उठा लेती है और अपने अंदर संग्रहित कर लेती है। क्या कर लेती है? संग्रहित कर लेती है। लेकिन संग्रहण करने के बाद में ये उसे बॉडी से बाहर नहीं फेंकती है, सिर्फ अपने अंदर संग्रहित करके रख लेती है। तो इस प्रकार का उत्सर्जन क्या होता है? संग्रहण उत्सर्जन होता है, जिसमें जो फ्लूइड है, जो द्रव है शरीर का यानी देह का जो द्रव है, उससे क्या होता है आपके पास में यूरिक अम्ल को उठा लिया जाता है, है ना, लेकिन उसको देह से यानी बॉडी से बाहर नहीं फेंका जाता है। तो यूरेट सेल स्टोरिंग सेल की तरह कार्य करती है। किसकी तरह कार्य करती है? स्टोरिंग सेल की तरह। तो यहां पे पहला बिंदु क्या लिखेंगे? ये वसीय कोशिका होती है। क्या होती है बेटा? वसीय कोशिका होती है। पहला पॉइंट ये आपके पास में ये आएगा, वसीय कोशिका होती है। और कहां मिलती है बेटा ये? और यह कोशिकाएं, यह कोशिकाएं हीमोलिम्फ, हीमोलिम्फ या देह गुहा में पाई जाती है। किसमें पाई जाती है? देह गुहा में पाई जाती है। ये आपके पास में रहेगा। वसीय कोशिका है और एक कोशिका है हीमोलिम्फ या देह गुहा। देह गुहा मतलब क्या हो गया? बॉडी कैविटी के अंदर आपके पास में मिलेगी। इसका कार्य क्या होता है आपके पास में? ये जितना भी आपके पास में हीमोलिम्फ में यूरिक अम्ल है उसको क्या कर लेगी? उठा लेगी और अपने अंदर क्या कर लेगी? संग्रहित कर लेगी। तो इस बिंदु को कैसे लिख सकते हैं? ये कोशिकाएं, ये कोशिकाएं यूरिक अम्ल का, यूरिक अम्ल का संग्रहण करती है एवं क्या करेगी? इसको अपने अंदर क्या कर लेगी? स्टोर कर लेगी। और क्या करेगी ये? एवं यूरिक अम्ल को, यूरिक अम्ल को हीमोलिम्फ, हीमोलिम्फ मतलब जो अंदर द्रव होता है इसका, हीमोलिम्फ से हटा देती है। लेकिन यह कोशिकाएं, यह कोशिकाएं यूरिक अम्ल को देह से यानी बॉडी से बाहर उत्सर्जित नहीं करती है, अर्थात अपने अंदर क्या रखती है? संग्रहित रखती है। अर्थात क्या करती है बेटा? अपने अंदर संग्रहण करने का कार्य करती है। समझ गए? इस टाइप के, इस प्रकार के उत्सर्जन को, इस प्रकार के उत्सर्जन को संग्रहण उत्सर्जन कहते हैं। संग्रहण उत्सर्जन कहते हैं। समझ गए मेरी बात को? संग्रहण उत्सर्जन कहते हैं। इस प्रकार के उत्सर्जन को संग्रहण यानी स्टोरेज एक्सक्रेशन का नाम देते हैं। तो यूरेट सेल ने क्या किया? सिर्फ यूरिक अम्ल का संग्रहण किया और कुछ भी नहीं किया है। दो नंबर पे यानी ये अपन ने बात कर लिया यूरेट के बारे में, अपने पास में क्या है? नेफ्राइटिस सेल है। तो अब अपन बात करते हैं यहाँ पे किसके बारे में? नेफ्राइटिस कोशिका के बारे में बातचीत करते हैं। इसको पेरिकार्डियल कोशिका भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पेरिकार्डियल सेल। नेफ्राइटिस सेल या पेरिकार्डियल सेल। नेफ्राइटिस या पेरिकार्डियल सेल के अंदर आपके पास में क्या चीज रहती है? सबसे पहली बात, ये सेल प्रेजेंट कहां रहेगी, ये सबसे मेन बात है। ये रहती है आपके पास में, पहले मैं बता देता हूं, इसका लिख देता हूं कि पेरिकार्डियल कोटर में रहती है, फिर बताता हूं आपको पेरिकार्डियल कोटर कहां पे होते हैं, ठीक है ना। ठीक कहां रहेगी ये? पेरिकार्डियल कोटर में पाई जाती है। अब इसको समझो कि पेरिकार्डियल कोटर कौन सा। देखिए आर्थ्रोपोडा में भी खंडी भवन की प्रक्रिया होती है। खंडी भवन से मतलब इनकी भी देह खंडों में विभक्त होती है, है ना। जैसे कॉकरोच की बात करूं तो कॉकरोच में भ्रूणीय अवस्था में 20 खंड पाए जाते हैं, लेकिन वयस्क अवस्था या पैदा होने के बाद 19 खंड पाए जाते हैं। तो इसमें भी खंडी भवन है। समझे मेरी बात को, कैसी प्रक्रिया है? खंडी भवन है। लेकिन प्रत्येक खंड के अंदर एक बाउंड्रीज होती है डिसाइडेड, वो बताता हूं आपको वो क्या चीज होती है। देखिएगा, थोड़ा सा आपको प्रयास करना है समझने का, अगर आप प्रयास कर लेंगे तो यहाँ पे आराम से समझ पाएंगे। यहां पे मान लेते हैं अपने पास में ये एक क्या है, खंड है, यानी एक सेगमेंट है कॉकरोच की बॉडी का, है ना। तो यहां पे इसकी ये वाली जो भित्ति होती है इसको बोलते हैं पृष्ठीय भित्ति।
क्या बोलते हैं? पृष्ठीय भित्ति। ये होती है, इसको बोलते हैं अधर भित्ति। क्या बोलते हैं? अधर। इसको बोलते हैं पार्श्व भित्ति, और इसको भी क्या बोलते हैं बेटा? पार्श्व भित्ति, है ना। क्या बोलते हैं? पार्श्व भित्ति, पार्श्व भित्ति, और पृष्ठीय और अधर भित्ति। अब देखिए यहां पे पृष्ठीय भित्ति का एक और नाम होता है इसमें, यहाँ पे इसको टर्गा भी बोलते हैं बेटा। क्या बोलते हैं? टर्गा या टर्गम। इसको स्टर्ना बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टर्ना, यानी कि स्टर्ना, ठीक है। पार्श्व जो होता है उसको प्लूरा बोलते हैं, प्लूरल प्लेट का नाम देते हैं, ठीक है। इनको सब प्लेट्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्लूरा। प्लूरा यानी प्लूरल प्लेट। ये भी प्लूरल प्लेट, ये भी प्लूरल प्लेट, ये भी प्लूरा आ गया, ठीक है ना। ये चीज ध्यान रखना, समझ गए मेरी बात को। तो इसमें चार तरह की प्लेट मिलती है एक खंड के अंदर, कॉकरोच में चार तरह की प्लेट मिलती है। टाइप तीन होते हैं, नंबर में चार होती है। एक अदर प्लेट जिसका नाम स्टर्ना होता है, एक पृष्ठीय प्लेट जिसका नाम टर्गा होता है, और दो पार्श्व प्लेट जिसका नाम प्लूरा होता है। और इसके बीच में जो रिक्त स्थान है ये होता है साइनस। क्या आपके पास में ये साइनस है, समझ मेरी बात को। इसके अंदर ये जो सेंटर में मिल रहा है ये आपके पास में क्या है? This is known as sinus. यहां पे मिलेगी आपके पास में कौन? नेफ्राइटिस कोशिका। कौन सी मिलेगी? नेफ्राइटिस कोशिका। सबसे पहले समझाता हूं कि होगा क्या इसके अंदर मैकेनिज्म में। देखिए यहां पे आपके पास में क्या है, नेफ्राइटिस सेल रहती है, बेसिकली ज्यादातर अधर सतह पर रहेगी अपने पास में, ये नेफ्राइटिस कोशिका है। अब यहां पे बीच में क्या है अपने पास में, यहां पे साइनस है। साइनस में जो द्रव बह रहा है वो कौन सा है? हीमोलिम्फ है। हीमोलिम्फ जो इनकी बॉडी का द्रव होता है, है ना। हीमोलिम्फ से क्या होता है कि जितना भी यूरिक अम्ल है वो कहां ये कोशिकाएं अपने अंदर समा लेती है, यानी इसको कलेक्ट कर लेती है। किसको? यूरिक अम्ल को। कहां पे? नेफ्राइटिस सेल में। तो पहले तो अपन इसका नाम लिख दें, ये इसका नाम क्या जाएगा आपके पास में? नेफ्राइटिस कोशिका, ठीक है। और इसके अंदर जो है आपके पास में, इसके अंदर यहां पे ये कोशिका क्या करेगी? अपने अंदर संग्रहण कर लेगी। किसका संग्रहण कर लेगी बच्चे? ये कर लेगी संग्रहण यूरिक अम्ल का। यहां पे क्या आ गया आपके पास में संग्रहित कौन हो गया? यूरिक अम्ल। तो यहां पे अपन क्या लिख देते हैं? यूरिक अम्ल। समझ गए? यूरिक अम्ल का संग्रहण हो गया। अब क्या होता है इसके अंदर, जैसे यूरेट सेल थी, यूरेट सेल तो अपने अंदर क्या कर देती, यूरिक अम्ल का संग्रहण कर लेती थी, लेकिन इसको बाहर नहीं त्यागती थी, ठीक है ना, बाहर उत्सर्जित नहीं करती थी। ये आपके पास में किसका था, किसका होता था? यूरिक अम्ल का, है ना। किसका होता था? यूरिक अम्ल का। लेकिन सॉरी यूरेट सेल का होता था। लेकिन यहां पे क्या होगा, ये कोशिकाएं इसको बाहर जरूर फेंकेगी। कैसे फेंकती है बताता हूं आप लोगों को। जब इसमें यूरिक अम्ल भर जाता है तो ये कोशिकाएं कॉकरोच के बाह्य कंकाल की सतह पे चिपक जाती है। कॉकरोच का बाह्य कंकाल के लिए कुछ बिंदु थोड़ा सा समझने का प्रयास कीजिए, मैं आपको समझा देता हूं कि जो कॉकरोच का बाह्य कंकाल होता है बेटा, वो किससे बना होता है? काइटीन से निर्मित होता है। किससे निर्मित होता है? काइटीन से निर्मित होता है। काइटीन से कौन निर्मित है? कॉकरोच का बाह्य कंकाल निर्मित है, है ना। तो ये ध्यान रखिएगा, काइटीन से निर्मित है। अब सबसे खास बात बताता हूं, कॉकरोच में मिलती है आपके पास में मॉल्टिंग की प्रोसेस, कायांतरण की प्रक्रिया। कायांतरण की प्रक्रिया में क्या होता है? कॉकरोच अपनी देह से या देह भित्ति से बाह्य कंकाल को त्यागने की क्षमता रखता है और पुनः उसको निर्माण निर्माण करने की क्षमता होती है उसके अंदर। इसका मतलब कॉकरोच में बाह्य कंकाल की परत उतरती रहती है और वापस नहीं बनती रहती है, फिर उतरती रहती है, फिर नहीं बनती रहती है, फिर से उतरती है, फिर नहीं बनती है। मतलब इस प्रक्रिया को कायांतरण की प्रक्रिया कहते हैं, ठीक है ना। मोल्टिंग इसको अंग्रेजी भाषा के अंदर कहते हैं। तो जब क्या होता है आपके पास में कि यहां पे आपके पास में ये कोशिकाएं जो है वो लोडेड हो गई है, मतलब भर गई है, किससे? यूरिक अम्ल से। तो ये कोशिकाएं क्या करती है आपके पास में, यहां पे बाह्य कंकाल की पृष्ठीय सतह पर जाकर के एकदम यूं चिपक करके बैठ जाती है। बैठ गई यहां पे। अब देखो जरा समझने की कोशिश करो, ये यहां पे बैठ जाएगी आपके पास में। अब इसके बाद में क्या होगा? इसके बाद में जब भी कॉकरोच का बाह्य कंकाल निकलेगा उस समय पर ये कोशिकाएं भी क्या हो जाएगी, बाहर किसको त्याग देगी? यूरिक अम्ल को त्याग देगी और खुद बाहर आ जाएगी। यानी कि ये बनती रहती है, निकलती रहती है, बनती रहती है, निकलती रहती है। तो जब कॉकरोच का बाह्य कंकाल टूटेगा उस समय पे यूरिक अम्ल क्या हो जाएगा, उस बाह्य कंकाल के साथ में बाहर निकल जाएगा, क्योंकि ये कोशिकाएं किसके चिपकी हुई रहेगी, बाह्य कंकाल के चिपकी हुई रहेगी। क्या मेरी बात यहां पे समझ में आई है आप लोगों को? यह प्रक्रिया होती है किसके द्वारा, नेफ्रोसाइट सेल्स के द्वारा। ऑलराइट, तो हमने एक पॉइंट तो यहां पे आपको लिख करके बता दिया है कि पेरिकार्डियल साइनस में मिलती है, ठीक है ना। अब दूसरे पॉइंट्स अपन लोग यहां पे लिख रहे हैं, नेफ्राइटिस सेल के बारे में लिख रहे हैं। ये क्या करती है आपके पास में, ये कोशिकाएं यूरिक अम्ल का संग्रहण, यूरिक अम्ल का संग्रहण कर लेती है। एक बार संग्रहण होने के बाद, संग्रहण होने के बाद ये कोशिकाएं बाह्य कंकाल के चिपक जाती है क्या हो जाती है? बाह्य कंकाल के चिपक जाती है, यानी कि उससे जुड़ जाती है। और जैसा हमको पता है, जैसा कि हम, आपको ऐसे ही लिखना होगा इसमें ना, हम जानते हैं कि कॉकरोच में, कॉकरोच यानी कि कीट जगत में कायांतरण की प्रक्रिया, कायांतरण मतलब एक्सोस्केलेटल यानी बाह्य कंकाल को निकलने की प्रक्रिया, कायांतरण की प्रक्रिया पाई जाती है, जिससे बाह्य कंकाल के टूटने पर, बाह्य कंकाल के टूटने पर ये सेल्स यूरिक अम्ल को बाह्य कंकाल के साथ बाहर त्याग देती है, यूरिक अम्ल को उत्सर्जित कर देती है। तो ये बात आपको यहाँ पे दिमाग में रखनी है। ये किसकी मैकेनिज्म थी? नेफ्राइटिस सेल की या पेरिकार्डियल सेल की। देखिए, तीन तरीके से क्लास इंसेक्टा का मैकेनिज्म होता है। एक मैकेनिज्म जो आपको बताया मेल्पिगी नलिकाओं के द्वारा, दूसरा मैकेनिज्म यूरेट कोशिका के द्वारा, और तीसरा मैकेनिज्म कौन है? नेफ्राइटिस के द्वारा। समझ रहे हैं मेरी बात को? ये बात आप दिमाग में रखिएगा। अब मैं आपको बता देता हूं कि यहां पे हम लोगों ने, जैसे हम लोग आर्थ्रोपोडा की बात कर रहे थे, आर्थ्रोपोडा में एक क्लास इंसेक्टा है, इसके लिए हमने तीनों मेथड्स पढ़ लिए हैं। लेकिन इसके अतिरिक्त भी हम लोग कुछ इंसेक्टा के अलावा भी क्लास क्रस्टेशियन, ठीक है, क्रस्टेशियन प्रॉन्स आता है केकड़ा इसके अंदर, इसके बारे में, और क्लास आर्चिनिड जिसमें बिच्छू और मकड़ी वगैरह आते हैं, इनके बारे में अब हम बात करने जा रहे हैं कि इनके अंदर संरचना कैसी रहती है। समझ रहे हैं मेरी बात को? तो देखिएगा यहाँ पे अब हम लोग बात करते हैं केकड़े के बारे में बात करेंगे इसके अंदर, ठीक है ना। तो अपना क्या शुरू करते हैं अपन, क्लास क्रस्टेशियंस। इसका बेस्ट एग्जांपल अपना इसमें कौन है? केकड़ा, है ना। केकड़े के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं अपन लोग।
सब्सक्राइब करें हमारा Apex classes Edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex classes Edutech, subscribe now.